नमस्कार दोस्तों आपका हमारे जैनल में स्वागत है सुफ और सोभाग्य देती है सिव प्रिया पार्वती जी की फुजा दोस्तों देवादी देव भगान संकर की अर्धांग ने सिव प्रिया पार्वती तीनों लोग की सोभाग्य रुपा है दक्ष प्रजापती ने सुभाग्य रसका पान किया था उसके अंस से इस एक कन्या का जन्म हुआ सभी लोकों में उस कन्या का सुंदर ये अत्याधिक था इसी से इनका नाम सती हुआ रूप में अतिसे माधुरे और लालित्य होने की कारण वे ललिता परवत राज हिमाले के पुत्री होने से पारवती और अत्यांत गौरवर्ण होने से गौरी कहलाई त्यलोक के सुंदरी इस कन्या का विवा भगवान संकर के साथ हुआ स्रावण मास में केवल भगवान सिव की पूजा ही नहीं होती बल्कि सिवजी के अरंधांगनी माता पार्वती जी की पूजा भी परम फलदाई होती है सिव भावंगी पार्वती सभी इस्त्रियों की स्वामनी है संसार में इस्त्रिया विभिन कामनाओं की पुर्ते के लिए सिक्र विवा के लिए सुखी दामपत्य के लिए अब मंगलों के नाज के लिए सिव प्रिया की सरण में ही जाती है क्योंकि उनकी पति भक्ति की कोई समता नहीं है दामपत्य प्रेम का इस्तरोत भगवान सिव अब पारवती में ही नहीत है दोस्तों ये आठ नाम देते हैं सोभाग्य का वर्दान पारवती, ललिता, गौरी, गांधारी, सांकरी, सिवा, उमा और सती दोस्तों ये आठ नाम अत्यंत सोभाग्य दायक है पुजा के समय या फिर सुबह सुबह इनका उचारण किया जाए तो सिव प्रिया, पारवती, रूप, सोभाग्य, दाम, पत्य, सुख, संतान, धन, एवं एश्वर, यादी की सभी काम नहीं पुरी कर देती है एवं उमा मैस्वर की पुजा करने वालों को कभी सोख नहीं होता तो दोस्तों इसी प्रकार और भी रोचक जानकरी के लिए आप हमारे चैनल को लाइक से अवर सब्सक्राइब करें अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो कॉमेंट बॉक्स में अपने विज़ार जरूर रखें किस विशे पर वीडियो चाहिए ये भी बताए मारे चैनल में विज़िट करने के लिए धन्यवाद